यस, आज अपने और चार स्टूडेंट से मिलवाता हूं जिनका NIMCET में एक टॉप परफॉर्मेंस है। अभी तक आपने जो सेशन सुने थे वो वो बच्चे हैं जो भोपाल में नहीं थे, ये बच्चे भी भोपाल आए हैं, भोपाल के ही हैं इनफैक्ट, जिसमें केवल राधिका ऐसी है जो भोपाल के पास एक जगह है हरदा, वहां से बिलोंग करती है। तो ये बच्चे आए थे तो मैंने सोचा इनका इंटरेक्टिव सेशन रखा जाए। तो इनमें से सबसे पहले Shivam Dubey से मिलवाऊंगा जिनकी ऑल इंडिया 75 रैंक है, हर्षिता जिसकी ऑल इंडिया 116 रैंक है, राधिका जिसकी ऑल इंडिया 197 रैंक है, अनामिका जिसकी 210 रैंक है। इन सब लोगों के जब आप लाइफ के एक्सपीरियंस सुनोगे, प्रॉब्लम्स समझोगे, तो कहीं ना कहीं आप अपने आप को रिलेट कर पाओगे। सबके अलग-अलग स्टोरीज है। जैसे शिवम की और हर्षिता की बात करें तो इन्होंने ड्रॉप लिया था, पर ड्रॉप क्यों लिया और जब ड्रॉप नहीं लिया था तो पहले किस कंडीशन में पढ़ाई की थी, फाइनेंशियली काफी प्रॉब्लम थी इन लोगों के लाइफ में, पर इन्होंने उस सबसे आगे बढ़ के अपनी लाइफ में हार नहीं मानी। नहीं तो कई बार जिन बच्चों के साथ फाइनेंशियली प्रॉब्लम होती है ड्रॉप लेने से बचने पर, इन्होंने ऐसा नहीं किया। तो इन सब की आप अब ये दोनों जो बच्चे हैं फाइनल ईयर में हैं, तो अभी आप इनकी जो सक्सेस स्टोरी सुनोगे तो आप समझ पाओगे कि लाइफ में कभी-कभी अगर हम एक सही डिसीजन ले लें और सही समय पे ले लें तो उसके एडवांटेज क्या-क्या होते हैं। तो मैं वन बाय वन एक एक करके आपको सारे स्टूडेंट के सक्सेस लाइफ स्टोरी सुनाता हूं, आप इनको सुनिए और जानिए और फिर अपने आप को रिलेट करिए और लाइफ में जो भी डिसाइड करें उसको पूरा करने से पहले रुकना नहीं है। ये बहुत सारे बच्चे हैं जिनके आप सेशन देख रहे हो, ये एग्जाम्पल्स हैं और मैं कहूंगा सारे सेशंस आप जरूर देखिए। तो चलिए शिवम से स्टार्ट करते हैं हम। यस, सबसे पहले मैं Shivam Dubey से मिलवाता हूं जिसकी ऑल इंडिया 75 रैंक है। शिवम के बारे में थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं दूंगा, बाकी शिवम खुद अपनी सक्सेस जर्नी बताएगा। इसने फाइनल ईयर में ज्वाइन किया था और घर की कंडीशन कुछ ऐसी थी कि उस समय कॉल सेंटर में जॉब करता था। और आपको बता दूं कि कॉल सेंटर में नाइट शिफ्ट करता था क्योंकि कॉलेज भी जाना है, क्लास भी आना है और पढ़ाई भी करनी है। तो काफी टफ सिचुएशन में इसने फाइनल ईयर के साथ पढ़ाई की, उतना फोकस नहीं हुआ। जब 19 का एकदम पेपर आया तो सरप्राइजली उस पेपर को हैंडल नहीं कर पाया, इसलिए एक अच्छी रैंक नहीं आई। Then decide किया कि नहीं मुझे अब ड्रॉप लेना है और ड्रॉप लेके फिर पढ़ाई की और आज आपके सामने है ऑल इंडिया 75 रैंक। तो शिवम, सबसे पहले इस रैंक के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं और मैं चाहूंगा कि जो मैंने बताया वो तो एक आइडिया दिया, पर आप अपनी सक्सेस स्टोरी और अपनी फाइनेंशियल प्रॉब्लम और जो जो चीजें आपकी लाइफ में फेस आपने की हैं वो जरूर स्टूडेंट को बताओ, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट सबसे पहले तो ड्रॉप लेने से ही घबराते हैं, दूसरा जिनके साथ फाइनेंशियल कंडीशन बहुत वीक होती है वो और ज्यादा घबराने लगते हैं। तो आपका जो ये मैसेज है वो कहीं ना कहीं बच्चे अपने आप से रिलेट करेंगे और लाइफ में कंप्रोमाइज नहीं करेंगे।
अ, सबसे पहले मैं बोलना चाहूँगा कि कबीरदास जी ने कहा है, गुरु गोविंद दोऊ खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। तो आज जो मेरी जो भी <clears throat> रैंक आई है, जो भी मेरे के अच्छा रिजल्ट आया, तो उसका श्रेय म-, अगर मैं ऐसा बोलूं कि सिर्फ मेरी अकेले की मेहनत की वजह से आया है तो वो बिल्कुल गलत होगा। तो सबसे पहले, अ, मैं आपको, आपको, अ, शरद सर, अ, प्रतीक सर को, पूरी इम्पीटस की टीम को, दिनेश सर, शिवम सर, सबको मैं <clears throat> बहुत बहुत ज़्या-, ज़्यादा अपना आभार व्यक्त करना चाहूँगा।
और <clears throat> एक गुरु का, एक गुरु की ना हमारे इंडियन कल्चर में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। गुरु वो होता है जो आपको गाइडेंस प्रोवाइड करता है, आपको गाइड करता है आपकी लाइफ में कैसे आगे बढ़ना है। तो शरद सर भी हम सबके लिए गुरु के समान है। आपने हम लोग को काफ़ी कुछ सिखाया। अब पढ़ाई के अलावा भी, पढ़ाई तो आपने करवाई हमें, और उसके अलावा आपने काफ़ी चीज़ें हमें सिखाई। <clears throat> तो काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे इम्पेटस में आके मैंने समझी हैं, सीखी हैं सर से। तो जैसा कि मैंने बोला कि जो मेरा आज रिजल्ट आया है तो उसके लिए सिर्फ अकेला मैं ही जिम्मेदार नहीं हूँ, मेरे इसमें कई लोगों का जो है योगदान रहा है। सबसे पहले मेरे पेरेंट्स का, मेरे छोटे भाई का। जैसा सर ने बताया कि पहले मैं कॉल सेंटर में जॉब करता था फाइनल ईयर में, तो उसके बाद फिर मैंने जॉब छोड़ के जब यहाँ पे पढ़ना चालू किया तो उस टाइम पे जब मैंने जॉब छोड़ी तो मेरे छोटे भाई ने मुझे सपोर्ट किया, उसने जॉब करना चालू किया, तो वो जॉब कर रहा था तब जाके मैं यहाँ पे पढ़ाई कर पा रहा था। तो मैं अपने भाई का, शुभम का बहुत बहुत ज़्यादा थैंक्स करना चाहूँगा कि उसने मुझे इतना सपोर्ट किया। नॉर्मली आप, आपने सुना होगा कि बड़े भाई बहन अपने छोटे भाई बहनों को सपोर्ट करने के लिए मेहनत करते हैं, उन्हें पढ़ाते हैं, लेकिन मेरे साथ थोड़ा केस यहाँ पे उल्टा था। तो सबसे पहले मैं अपने भाई को जो है बहुत ज़्यादा इसका आभार व्यक्त करता हूँ। मेरे मम्मी पापा, उन्होंने बहुत सपोर्ट किया, और फिर सर आपने हर टाइम पे प्रॉपर गाइडेंस दिया, सब चीज़ें आपने सही से बताई हमें, तो उसके लिए मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा। आपने प्रतीक सर ने प्रतीक सर ने भी बहुत हम लोग को सपोर्ट किया, और हमेशा वो थोड़ा डांटते ज़्यादा थे लेकिन वो भी हमेशा हम सपोर्ट में रहते थे, हर चीज़ कोई भी हो प्रॉब्लम हो तो उसका सॉल्यूशन देते थे। तो अब मेरी स्टोरी कुछ ऐसी है कि आ, मेरी कहानी चालू होती है ट्वेल्थ क्लास के बाद से। ट्वेल्थ के बाद मैंने सोचा कि मैं आईआईटी की तैयारी करूँगा। एक साल किया, कुछ हुआ नहीं, अच्छा रिजल्ट नहीं आया। तो देन सोचा, इतना मेरा था कि यार अगर मैं इंजीनियरिंग करूंगा तो किसी अच्छे कॉलेज से करूंगा, कोई प्राइवेट कॉलेज से वर्थ नहीं है उतना। तो फिर मैंने सोचा कि यार नहीं, प्राइवेट से तो नहीं करनी है। तो फिर मैंने बीएससी करना चालू किया। अब बीएससी करने के बाद ये था कि अब कुछ तो अच्छा करना है, केवल बीएससी करके फिर कुछ तो करना है ना लाइफ में। तो फिर सोचा चलो ठीक है, इसके बाद देखते हैं क्या ऑप्शन है मेरे पास। तो <clears throat> फिर मुझे नेट पे मैंने थोड़ा सर्च किया, इसके बारे में रिसर्च किया, तो मुझे पता चला कि NIMCET नाम का एग्जाम है जो MCA के लिए एंट्रेंस आपको देना होता है एनआईटी में एडमिशन के लिए। तो उसके बारे में पता किया। उस टाइम पे इतना अवेयरनेस अवेयरनेस नहीं था। उस टाइम आप अगर आप यूट्यूब पे MCA सर्च करोगे तो बस सर की एक आध दो वीडियो रहती थी जो उस टाइम में सर ने चालू किया था अपना जो चैनल था। तो फिर वहां से इंटरनेट से पता किया, impetus gurukul ज्वाइन किया मैंने। तो पहले तो स्टार्टिंग के दो तीन महीने तो मैं जॉब के साथ साथ पढ़ाई करने की कोशिश कर रहा था, बट वो नहीं हो पा रहा था, काफ़ी प्रॉब्लम्स आ रही थी उसमें। तो फिर सर से मैंने डिस्कस किया, सर ने बोला कि नहीं बेटा अपने पढ़ाई के साथ कॉम्प्रोमाइज़ मत करो, पढ़ाई को टाइम दो, जॉब छोड़नी होगी। तो फिर मैंने जॉब छोड़ी, सर ने भी थोड़ा काम सपोर्ट किया, काफ़ी सपोर्ट किया उन्होंने। तो जॉब छोड़ी तो अब पहले वहाँ पे जो सैलरी मिलती थी तो वो उतने कमाई तो नहीं हो पाती थी ट्यूशन से या बाकी काम से, बट इतना होता था कि अपनी फीस दे दूँ और अपने खर्चा पानी, मुझे घर से कोई पैसा नहीं लेना पड़े, तो इतना हो जाता था। तो ऐसे टाइम में मेरे भाई ने काफ़ी सपोर्ट किया मुझे। तो फिर यहाँ पढ़ाई चालू कर दी हमने, पढ़ाई चालू की, उसके बाद <clears throat> पढ़ते गए पढ़ते गए, उसके बाद 19 का पेपर आया। अब 2019 के पेपर में मेरे साथ क्या थी कि मुझे ऐसा नहीं था कि मुझे क्वेश्चंस आते नहीं थे या मुझे कंसेप्ट में कोई प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम ये आई कि वहाँ पे पेपर देख के मैं पैनिक हो गया और वहाँ पे पेपर को प्रॉपरली हैंडल नहीं कर पाया, जो कि बहुत सारे लोगों के साथ होता है। काफी सारे लोग मेरे जूनियर्स भी ऐसा होंगे जिनको ऐसी प्रॉब्लम होती है और बहुत से लोग, कॉमन प्रॉब्लम है ये। तो वैसा ही मेरे साथ हुआ और एग्जाम का रिजल्ट कोई बहुत अच्छा नहीं आया। तो कुछ टाइम तक मैं डिप्रेस रहा। फिर सर से मैंने दोबारा बात की तो सर ने बोला नहीं बेटा तुम निकाल लोगे, मेहनत करो, इस बार पक्का तुम्हारा हो जाएगा। तो फिर मैंने दोबारा ड्रॉप लिया और ट्यूशन भी पढ़ाई, साथ में इसकी 2020 की तैयारी भी करी। तो ऐसे इस साल मैंने जो जो मेन अपना फोकस रखा, कंसेप्ट तो मेरे पिछले साल बन चुके थे, लेकिन इस साल जो मैंने फोकस किया पूरी तरह से ये था कि पेपर को हैंडल कैसे करें, पेपर को अटेम्प्ट कैसे करना है, क्योंकि उससे बहुत ज्यादा फर्क पड़ता है। कंसेप्ट मेरे पिछले साल भी वैसे थे, इस साल भी वैसे, बहुत होगा तो 10 15 20 परसेंट का डिफरेंस आया होगा। डिफरेंस जो क्रिएट किया वो पेपर अटेम्प्ट करने से हुआ है। पेपर किस तरीके से अटेम्प्ट कर रहे हो, क्या टेक्निक आप फॉलो कर रहे हो। जैसे सर बताते हैं पेपर को हमेशा पुराना कर देना चाहिए, कम से कम 2 से 3 बार आप उसे रीड कर लो, और ऐसा होना चाहिए कि आपने 3 बार में पेपर पढ़ लिया तो आपके लिए पुराना हो जाएगा पेपर, तो आपके लिए सॉल्व करना और आसान हो जाता है। तो इसी चीज पे मैंने पूरा साल वर्क किया। इजी टू डिफिकल्ट क्वेश्चन करना है, चैलेंज नहीं लेने क्वेश्चन के साथ में एग्जाम टाइम में, प्रैक्टिस टाइम जितना प्रैक्टिस कर सकते हो करो, लेकिन उस टाइम पे आपको चैलेंज नहीं लेना एग्जाम के दौरान। तो इसी सब चीजों पे मैंने वर्क किया और फाइनली आज जैसा रिजल्ट आया। तो वंस अगेन मैं इसके लिए आपको थैंक यू बोलना चाहूँगा, आपकी गाइडेंस के बिना पॉसिबल नहीं होता, और मेरी फैमिली को और मेरे भाई को।
हाँ, वेरी गुड शिवम। देखिए शिवम ने अपनी आपको लाइफ की सक्सेस स्टोरी बताई और इसने, जैसे आप हमेशा सुनते हो बड़े भाई बहन हमेशा सपोर्ट करते हैं, इसके छोटे भाई ने बहुत सपोर्ट किया। इसने क्या करा, जॉब छोड़ के अपनी ट्यूशंस और बाकी सबसे अपने खर्चे, अपनी फी का एक व्यवस्था कर ली, पर जो घर में इसका सपोर्ट था वो बंद हुआ। ऐसे में छोटे भाई ने सपोर्ट किया और यही एक अचीवमेंट है। अगर मान लीजिए ये उस समय ये डिसाइड कर लेता कि नहीं अगर मैंने जॉब छोड़ दी तो घर का क्या होगा, या सपोज कंप्रोमाइज कर लेता कॉल सेंटर की नौकरी से, तो आप समझ सकते हैं कि आज क्या लॉस हो रहा होता। कई बार क्योंकि एक उस नौकरी से दस हजार मिलते थे, बढ़ते बढ़ते पांच साल बाद भी पंद्रह हजार पहुंचता मुश्किल था, और अच्छी डिग्री नहीं होने की वजह से कई बार बहुत प्रॉब्लम होती है। तो शिवम ने ये बात का ध्यान रखा, बहुत मेहनत की है इस बच्चे ने, इसमें कोई डाउट नहीं। शिवम एक चीज और मैं बताना बताया बच्चों को, क्योंकि बहुत बच्चे गलती करते हैं। इनफैक्ट आपने भी जब फाइनल ईयर में थे तो ये गलती की थी। हर बच्चा ये एक तो बुक्स के पीछे पड़ा रहता है, कौन कौन सी बुक्स कर लें, और पेपर एनालिसिस पे ज्यादा ध्यान नहीं देता। जो फर्स्ट ईयर में और सेकंड ईयर में आपने अपने अंदर चेंज लाया वो क्या है, वो बच्चों को जरूर बताएं आप।
अ, जो अपने अंदर मैंने चेंज लाया फर्स्ट ईयर, जो मेरा फाइनल ईयर में जो मैंने तैयारी करी थी, उस टाइम मैंने काफ़ी सारी चीज़ें मैंने गलती करी थी। जैसा कि अ, कई लोग होते हैं ना, जैसे मैं उस टाइम देखता था कि हाँ ये बंदा आर डी शर्मा लगा रहा है, ये एम एल खन्ना लगा रही है, ये सेल्स कोडर लगा रहा है, ये कोई सी दूसरी बुक लगा रहा है, आई टी की बुक लगा रहा है। तो अब मैं जब इस बंदे को देख रहा हूँ तो मैं वो बुक लगा रहा हूँ, इस बंदे को देख रहा हूँ तो आर डी लगा रहा हूँ, इस बंदे को देख रहा हूँ तो एम एल खन्ना लगा रहा हूँ।
पर मैं चार चार किताबें लगा रहा हूँ लेकिन काम का कुछ नहीं है। मत, इससे मतलब ये जो सर बोलते हैं ना कि एक बुक लगाओ पर तरीके से लगाओ, वो उसका कुछ मीनिंग है, उसे उस पर बहुत ध्यान देने वाली बात है ये। आप चार चार बुकें कर लोगे उससे ज्यादा आपको मतलब कंसेप्ट नहीं बनेगा, आपको एक बुक को प्रॉपरली करने से कंसेप्ट बनेंगे। तो उस चीज पे मैंने फोकस किया। जैसे इस साल मैंने, आप वैसे कोई भी बुक ले सकते हो ऑब्जेक्टिव के लिए, जैसे मैंने आरडी ऑब्जेक्टिव से पूरे साल प्रैक्टिस करी थी, तो आप सेल्फ स्कोरर से कर सकते हो, आप कोई दूसरी बुक से एक ऑब्जेक्टिव बुक ले लो। बेस के लिए आरडी शर्मा पिछले साल सर ने पूरी करवा दी थी, बेस तो बना हुआ था, प्रैक्टिस के लिए मैंने एक ऑब्जेक्टिव बुक आरडी ऑब्जेक्टिव से प्रैक्टिस करी थी। तो एक ही बुक करी, उसी को कम से कम दो तीन बार मैंने सॉल्व किया प्रॉपरली, उससे कंसेप्ट बनाए और ज्यादा इस चक्कर में नहीं पड़ गया ये भी लगाना ये भी लगाना ये भी लगाना। लास्ट टाइम पे बस जो ए आई ट्रिपल ई के और I T के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो कई बार रिपीट होते हैं, तो उनकी प्रैक्टिस अच्छे से कर ली कि एटलीस्ट अगर कोई ईजी क्वेश्चन आए, कोई रिपीट क्वेश्चन आए तो वो मेरे से ना छूटे। इस चीज का हमें हमेशा ध्यान रखना है कि टफ की चिंता मत करो, आप चिंता इसकी बात की करो कि जो इजी या मीडियम लेवल के क्वेश्चन है वो आपसे बनने चाहिए। टफ तो वो किसी से नहीं बनेंगे, जो बनाएगा वो बाकी नहीं कर पाएगा। तो उस चीज पे आपको फोकस करना है और वही चीज मैंने इस साल करी थी।
तो देखिए शिवम ने जैसा बताया एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कि आप जो भी बुक करें, अब इसमें भी एक बात ध्यान रखिए, शिवम ने जो वर्ड बोला, आप जरूरी नहीं कि आप ये आरडी करें, जरूरी नहीं कि आप एमएल खन्ना करें, पर जो भी करें उसे कंप्लीट करें, जो टेस्ट पेपर है उनका एनालिसिस अच्छे से करें और उसका फायदा मिलता है। कई बार हम इसी चक्कर में भटक जाते हैं। और अभी तो मैं बिल्कुल एक बात बोलूंगा कि अब ज्यादा टाइम नहीं बचा, तो बच्चों को सभी को ये बात ध्यान रखनी है कि ज्यादा बुक सॉल्व ना करके एक बुक को करें और अच्छे से करें। तो थैंक यू शिवम, आपने अभी ये बहुत अच्छा मैसेज दिया बच्चों को, ऑल द बेस्ट। अब आपको आगे जीवन में, अब ये तो आपका स्टार्ट है, आज आपके छोटे भाई ने हेल्प की, पर अब आपको आप छोटे भाई के साथ साथ अपने फैमिली को और जीवन में बहुत आगे बढ़ना, और ऐसे उन सभी लोगों को जो कभी भी फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से पीछे रह जाते हैं, उनके लिए एक मोटिवेटर का काम करना है।
हम्म।
Once again thank you and all the best.
एक और मैं अपने सारे जूनियर्स को मैं एक मैसेज बोलना चाहूँगा। मैसेज ये है कि sometimes you need to hurt in order to know, fall in order to grow, lose in order to gain, because life's greatest lessons are learned through pain. तो जब तक आप अपने आपकी लाइफ में जो प्रॉब्लम्स है, जो तकलीफें हैं, जब तक आप उनको फेस नहीं करोगे, उनसे स्ट्रगल नहीं करोगे, तब तक आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। प्रॉब्लम सबके लाइफ में होती है, चाहे जरूरी नहीं कि सिर्फ फाइनेंशियल प्रॉब्लम, कोई और प्रॉब्लम हो सकती है, बहुत तरह की वेराइटी हो सकती है, सबकी लाइफ में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती है, अमीर से अमीर के पास भी, गरीब से गरीब के पास भी। तो जो मेन बात है, मेन चीज समझने वाली है, वो ये है कि हमें अपनी प्रॉब्लम से डील करना सीखना चाहिए। हमें जब तक हम प्रॉब्लम से स्ट्रगल नहीं करेंगे तब हम ग्रो नहीं कर पाएंगे, हम मैच्योर नहीं हो पाएंगे। तो प्रॉब्लम से भागना छोड़िए और प्रॉब्लम से फाइट कीजिए, स्ट्रगल कीजिए, आप जरूर सक्सेसफुल होंगे कभी ना कभी। मेहनत क्योंकि कभी वेस्ट नहीं जाती है।
बिल्कुल सही बात बोली शिवम ने। देखिए, नो पेन नो गेन, आपने सुना होगा ये वर्ड कि जब तक पेन नहीं लोगे जब तक गेन नहीं होगा, और एक एफर्ट्स लगाने पड़ते हैं और लाइफ में कभी ना कभी मेहनत करनी पड़ती है। कोई एक समय की की गई मेहनत इंटायर लाइफ काम आती है। कुछ लोग जैसे मान लीजिए आठ दस साल तक के होते हैं, वो उस समय मेहनत कर लेते हैं, नॉर्मली उनके पेरेंट्स इसमें सपोर्ट करते हैं, तो अक्सर ऐसे बच्चे अच्छे स्पोर्ट्स प्लेयर्स बनते हैं या कुछ ना कुछ अलग करते हैं। कुछ टेंथ तक डिसाइड करते हैं, कुछ ट्वेल्थ तक डिसाइड करते हैं, कुछ ग्रेजुएशन तक करते हैं, कुछ पीजी तक करते हैं और कुछ कभी नहीं करते। जो कभी नहीं करते वो पूरे जीवन बचे हुए एफर्ट डालते हैं, पर जो समय रहते हुए एफर्ट डाल देता है और कुछ समय का एफर्ट पूरी इंटायर लाइफ को बदल सकता है, और यही इस बच्चे ने किया है। और आप सबको भी यही मैसेज दूंगा, कंडीशन जो भी हो पीछे मुड़ के नहीं देखना, पीछे मुड़ के देखने से कभी भी कुछ गेन नहीं होगा, आगे देखेंगे तो हमेशा गेन होगा। तो नो पेन नो गेन, इस बात को ध्यान रखिए। ऑल द बेस्ट, खुश रहो और आगे बढ़ो।